खबर रीवा जिला के सेमरिया थाना क्षेत्र से है, जहां एक मानव कंकाल मिलने के बाद सनसनी फैल गई। घटना की जानकारी आसपास के लोगों को हुई तो लापता लोगों के परिजन पहुंचे और उक्त कंकाल के आसपास मिले साक्ष्यों के आधार पर महिला की पहचान रामकली सिंह उम्र 70 वर्ष निवासी सेमरिया के रूप में हुई है। बताया जाता है कि सेमरिया निवासी आदित्य सिंह ने सेमरिया थाना क्षेत्र में गुमशुदगी दर्ज कराई थी कि उसकी दादी रामकली घर से बिना बताए लापता है। पुलिस गुमशुदगी दर्ज कर तलाश कर रही थी कि बड़ा पत्थर पूर्वा जंगल में नर कंकाल मिलने के बाद परिजनों ने वृद्ध महिला रामकली के रूप में शिनाख्त की है। फिलहाल पुलिस मिले अवशेषों को एकत्र कर जांच करा रही है, जिसके बाद ही महिला की मौत का खुलासा होगा। फिलहाल पूरी घटना के संबंध में एडिशनल एसपी अनिल सोनकर ने बताया कि परिजनों का कहना है कि मानसिक रूप से कमजोर महिला पूजा पाठ करने के बहाने घर से निकली थी और वह जंगल चली गई। हो सकता है किसी जानवर ने हमला कर दिया हो।
दिमागी रूप से थोड़ा सा अस्वस्थ हैं वो और घर से सुबह 6 बजे निकली थी और घर पहुंची नहीं है। इस सूचना पर गुम इंसान मिसिंग पर्सन कायम करके सेमरिया थाने में तलाश चल रही थी। उसके परिजन लोगों ने भी तलाश किया इस संबंध में। कल जो है एक बड़ा पत्थर पूर्वा का जंगल जो है वहाँ पे एक सर, खोपड़ी और एक शरीर के अवशेष मिले हैं। पुलिस और उसके परिजन लोग वहाँ पहुँचे थे और करीब करीब आधा किलोमीटर के सराउंडिंग में बहुत से अवशेष मिले हैं जिसको इकट्ठा किया गया है और जो उसके अवशेष के पास में जो सामग्री मिली है, कपड़े इत्यादि, उससे परिजन लोगों ने ये पहचान की है कि वो उसकी दादी का शव है और ये दिमागी स्थिति खराब होने के कारण जंगल में चली गई, पूजा करने के लिए निकली थी और जंगल की ओर चली गई हैं और निश्चित रूप से इनको किसी जानवर ने अटैक कर दिया जिससे इनकी ये स्थिति हुई है।
इसकी गिरफ्तारी के संबंध में बताएं सर।
अभी वो जो अवशेष है उसको एकत्र किया जा रहा है और उस घटनास्थल के निरीक्षण के बाद उसका जो अवशेष है वो परीक्षण के लिए भेजा जा रहा है। अभी उनके परिजन ने इस बात का दावा किया है कि वो उनकी दादी का है।